नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Abhipsa की पूरी टीम की तरफ से। मैं हूं अभिनव तुषांशु पांडे और हमारी चर्चा का क्या विषय था, पिछली वीडियो में हम लोगों ने आ, बात की थी कि चुंबकीय बल किसी भी चुंबकीय क्षेत्र में एक तार के ऊपर जिससे धारा प्रवाहित हो रही हो वो कैसे दिखाई देता है। आइए हम बात करते हैं सबसे पहले कक्षा 12वीं के लिए भौतिकी, जो कि मैं पढ़ा रहा हूँ, और इसके अलावा सारे सब्जेक्ट्स में आपको कक्षा 12वीं और कक्षा 10वीं के एग्ज़ाम से रिलेटेड सारे इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगी। अगर आप हमसे जुड़े हुए रहेंगे तो आपको आपकी परीक्षा की तैयारी में भरपूर सहयोग मिलने वाला है Abhipsa की पूरी टीम की तरफ से। यदि आप हमारा एप्लीकेशन इंस्टॉल करते हैं तो वहाँ पर हमारे वीडियोस के अलावा आपको एडिशनल कंटेंट मिलेंगे, जैसे कि mind map, chapter notes, short notes और इसके अलावा करियर गाइडेंस की भी सुविधा है। तो आप जल्दी से हमारा एप्लीकेशन इंस्टॉल करें और चलिए आगे बढ़ते हैं। हम लोगों ने बातें की थी ओर्स्टेड के नियम के बारे में, इसके बाद में हम लोगों ने इसके अवलोकन को देखकर बायोसेवर्ट के नियम का आ, मतलब प्रतिपादन किया, इसके बारे में सीखा। बायोसेवर्ट का उपयोग करके धारावाही लूप के बारे में हम लोगों ने देखा कि कैसे इसके चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता इसके केंद्र में कैसे बनती है। इसके बाद में हम लोगों ने धारावाही लूप की अक्षीय स्थिति के बारे में बात की है। हम लोगों ने अनंत लंबाई के तार के बारे में भी बात कर ली। हम लोगों ने एम्पियर के परिपथीय नियम के बारे में बात की और उसकी तुलना गाउस के स्थिर विद्युत नियम के बारे में मतलब से भी जो है इसकी तुलना कर ली। हम लोगों ने इसके बारे में सीखा और इसके बाद में हम लोगों ने धारावाही परिनालिका के बारे में भी बातें की हैं। अब ये सब चीज़ें सीख जाने के बाद में हमारा जो अगला स्टेप है वो क्या है, वो चुंबकीय बल है। मैं आपको बता दूं कि यदि एक समान चुंबकीय क्षेत्र के अंदर कोई धारावाही चालक हो जिससे धारा का प्रवाह हो रहा हो तो वह एक बल का अनुभव करता है और ये बल जो है हम फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम से निकाल सकते हैं। फ्लेमिंग का बायां हाथ का नियम क्या कहता है? फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम के अनुसार यदि धारा की दिशा हमारी मध्यमा यानी कि मिडिल फिंगर से जो है प्रदर्शित हो और यदि हमारी तर्जनी चुंबकीय क्षेत्र की ओर दिशा दिखा रही हो तो ऐसी स्थिति में हमारे अंगूठे की ओर बल का अनुभव किया जाता है। अच्छा, कितना बल? कितना बल तो ये होता है F बराबर F बराबर I D L sine theta. तो ये जो I D L sine theta है, I D L B sine theta, यानी कि हम बोल सकते हैं ये जो फोर्स है वो I D L, ये क्या है, ये करंट एलिमेंट है, क्रॉस बी, और ये क्योंकि जो है एक सदिश राशियों का जो है सदिश गुणनफल है, इसलिए यहाँ पर बल भी हमको सदिश दिखाई दे रहा है। तो आप इस सूत्र का उपयोग करके I L, I D L sine theta या I D L B sine theta और इसका उपयोग करके आप चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकाल सकते हैं। आइए इसका एप्लीकेशन के बारे में बात करते हैं। हम क्या देख रहे हैं कि जब भी जो है मान लेते हैं यहाँ एक पॉइंट ए है, यहाँ पर एक पॉइंट बी है, और यदि हमको चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकालनी है तो ये हमारा तार किस तरीके से घूमा हुआ है इस बात से फर्क नहीं पड़ता है। यदि हमारे आ, मतलब हमारी जो चुंबकीय क्षेत्र यहाँ पर है वो इस प्रकार से अंदर की ओर जा रहा है तो केवल इसका एक सदिश कंपोनेंट यानी कि D L sine theta, D L sine theta केवल इस अवयव का ही उपयोग किया जाएगा। मतलब कुल मिला के हम ये बोल सकते हैं कि यहाँ पर चुंबकीय बल पथ के ऊपर निर्भर नहीं करता है, बल्कि विस्थापन के ऊपर निर्भर करता है। ए से बी की जो दूरी है हम उसी को डी एल मानेंगे और उसी के तुलना में जो है हमको यहाँ पर कुल बल का अनुभव होगा। अब ये जानकारी जब हमको पता चल गई है तो हम इसका उपयोग कैसे कर सकते हैं, आइए देखिए। यहाँ पर आप क्या देखते हैं कि मान लेते हैं हम लोगों ने एक बिंदु यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया और ये बिंदु ले लेते हैं हम बिंदु ए। अब आप समझिए कि बिंदु ए से यहाँ अगर हम तार को जो है सिर्फ बिंदु बी तक मानते हैं तो यहाँ पर बिंदु ए से बी की ओर धारा का प्रवाह कुछ इस तरीके से होता है, लेकिन बी से वापस लौटते समय यहाँ पर जो है कुल धारा शून्य हो जाती है और इसीलिए किसी भी बंद कुंडली या बंद लूप से जो है चुंबकीय क्षेत्र जो मतलब चुंबकीय बल किसी भी बंद कुंडली पर शून्य होगा। ठीक है, अब आप लोगों ने जब ये बात समझ ली है कि कुल मिला के बल शून्य होगा तो यहाँ हम क्या देख रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर कुल विस्थापन कितना हो सकता है भाई, यहाँ पर यहाँ बिंदु ए है, यहाँ पर बिंदु बी है, इसका केंद्र यहाँ पर ओ होगा और कुल विस्थापन यहाँ पर कितना है, आर है, इसलिए जो है यहाँ पर लगने वाले बल का मान हम क्या निकालेंगे, आई गुणा आर गुणा चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता बी, और इस प्रकार से हमको यहाँ पर चुंबकीय बल के बारे में पता चलेगा। उसी तरीके से यहाँ पर अगर हम जो है इसकी लंबाई एल मान लें तो ये सीधा तार है और यहाँ पर भी जो हमको F बराबर I L B इस तरीके से जो है कुल मिला के चुंबकीय बल का मान मिलेगा। लेकिन यहाँ देखिए कि एक बंद कुंडली है और यहाँ पर कुल मिला के जो है धारा का विस्थापन शून्य है <coughs> इसलिए एक बंद कुंडली के लिए हमको चुंबकीय बल का मान हमेशा शून्य ही मिलने वाला है। चलिए ये बातें हम लोगों ने समझी। अब हम यहाँ पर जो है ये एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन क्या है भाई, आपसे जो है प्रश्न में पूछा जाएगा कि एम्पियर के परिपथीय नियम का उपयोग करते हुए दो धारावाही चालकों के मध्य लगने वाले बल की गणना करें, या एम्पियर एम्पियर के परिपथीय नियम का उपयोग करते हुए एक एम्पियर धारा को आ, परिभाषित करें। तो ये दोनों प्रश्न जो है जब हम लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देख रहे होंगे तो आपको दिखाई देंगे। चलिए आइए देखते हैं। तो मान लेते हैं कि इस चालक से I one धारा प्रवाहित हो रही है। इस चालक I one धारा प्रवाहित करने से हमको जो है यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकालनी होगी। इस चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, हम लोग ये मान लेंगे कि इनके बीच की जो दूरी है वो आर है और चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता एम्पियर के नियम के अनुसार कितनी होती है। एम्पियर के नियम के अनुसार जो है यहाँ पर बी डॉट डी एल कर लेने से म्यू नॉट गुणा आई मिलेगा। अब यहाँ देखिए कि ये जो क्लोज इंटीग्रल डी एल है ये जो तो होता है टू पाई आर, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा बी गुणा टू पाई आर और ये हो जाएगा म्यू नॉट आई। अब यहाँ से देखिए बी का मान हो जाएगा म्यू नॉट बटा फोर पाई और यहाँ हो जाएगा two I one, two I one बटा आर. यहाँ पर आपको कैसे समझ में आया? देखिए ये दो पाई को हम लोगों ने नीचे ला के दो से गुणा किया और इसके प्रभाव को हटाने के लिए ऊपर भी गुणा कर दिया, तो यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता मिल गई। अच्छा, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा कैसे निकालेंगे? दाएं हाथ का नियम उपयोग करेंगे। दाएं हाथ के नियम में अंगूठा जो है वो धारावाही चालक में धारा की दिशा में हम लगाते हैं और इसके बाद में हम अपने उंगलियों को बंद करने का प्रयास करते हैं। तो क्योंकि ये बिंदु यहाँ पर है तो अंदर जाता हुआ, मतलब ये चुंबकीय क्षेत्र की सही दिशा है। ये हम लोगों को एक बार समझ में आ गया। अब इसके बाद में हम क्या करेंगे कि चुंबकीय क्षेत्र की दिशा निकल जाने के बाद में हम मान लेते हैं कि ये वाले चालक से आई टू की धारा प्रवाहित हो रही है। अब अगर आई टू की धारा प्रवाहित हो रही है तो हम यहाँ पर एक छोटा सा लंबाई डी एल काट लेते हैं, यहाँ पर एक छोटी सी लंबाई डी एल काट लेते हैं और ये डी एल लंबाई के लिए चुंबकीय बल की व्याख्या करेंगे। तो चुंबकीय बल अभी अभी हम लोगों ने निकालना, निकालना सीखा है और ये है एफ बराबर I D L B और साइन थीटा। अच्छा, साइन थीटा में यहाँ पर देखिए चुंबकीय क्षेत्र की दिशा अंदर की ओर है और धारा ऊपर प्रवाहित हो रही है, इसलिए बल के बल को कैसे निकालेंगे बाएं हाथ के नियम से। तो यहाँ पर देखिए चुंबकीय क्षेत्र किससे दिखाई देता है, हमारी तर्जनी से। तो तर्जनी से चुंबकीय क्षेत्र अंदर गया। अब जो है विद्युत धारा की दिशा मध्यमा से, तो ये जो है मिडिल फिंगर को हम लोगों ने ऊपर ले आया और हमको लगने वाला फोर्स जो है ये इस दिशा में दिखाई दे रहा है। मतलब दोनों तारों के बीच में क्योंकि धारा एक दिशा में है इसलिए आकर्षण का बल लगेगा और ये आकर्षण बल का मान कितना होगा, तो भैया साइन नाइन्टी, साइन नाइन्टी क्यों होगा, क्योंकि इन दोनों के बीच में कौन सा डीएल के लंबाई के और चुंबकीय क्षेत्र की दिशा के बीच का कोण कितना है, नब्बे अंश। तो ये हो जाएगा एक और यहाँ पर हो जाएगा एफ बराबर, एफ बराबर I D L और यहाँ पर बी। अच्छा, बी का मान क्या है? बी का मान हम लोगों ने निकाला तो एफ का मान हो जाएगा एफ बराबर आई टू, आई टू, तो एफ बराबर हो जाएगा डी एल गुणा म्यू नॉट बटा फोर पाई और ये हो जाएगा टू आई वन और ये वाला आई टू यहाँ पर गुणा कर देंगे तो आई टू। और यहाँ पर देखेंगे कि यदि हम डी एल को इधर भाग दे देंगे तो हमको क्या पता चलेगा, हमको पता चलेगा एफ बटा डी एल बराबर म्यू नॉट बटा फोर पाई और यहाँ पर हो जाएगा two I one I two बटा आर. ये चीज़ें हम लोगों ने पहले भी देखी हुई हैं, यहाँ पर बटा आर आएगा, क्यों? क्योंकि यहाँ पर आर है। अब यहाँ से हमको पता चलता है कि किन्हीं भी दो तारों के मध्य प्रति एकांक लंबाई में, देखो फिर से मैं बोल रहा हूँ, किन्हीं भी दो धारावाही चालकों के मध्य, धारावाही चालकें I one और आई टू धारा प्रवाहित हो रही है, तो किन्हीं भी दो धारावाही चालकों के मध्य प्रति एकांक लंबाई लगने वाले बल का मान इस सूत्र से निकाला जा सकता है। अब हम मान लेते हैं भैया कि कितना बल, तो हम लोग मान लेते हैं कि I one का मान, जो पहली धारा है I one, उसका मान दूसरी धारा आई टू के बराबर हो, और ये अगर हम लोग एक एम्पियर धारा ले लें और इनके बीच में जो है कुल मिला के जो दूरी है वो कितनी है, आर है, तो इनके बीच की दूरी आर बराबर एक मीटर रख दें, एक मीटर रख दें, तो हमको जो है कुल मिला के लगने वाले बल का मान प्रति एकांक लंबाई कितना मिलेगा, एफ बराबर म्यू नॉट, म्यू नॉट बटा फोर पाई और यहाँ पर गुणा दो हो जाएगा और I one I to का दोनों का मान एक हो गया, आर का मान भी एक हो गया। अच्छा, इसका मान होता कितना है, इसका मान होता है दस की घात ऋण सात, तो यहाँ पर जो है बल का मान हो जाता है एफ बराबर दो गुणा दस की घात ऋण सात न्यूटन। अब यहाँ से आप परिभाषित कर लो ए, एक एम्पियर धारा को कैसे परिभाषित करेंगे, आइए करते हैं। यदि किन्हीं दो चालकों के, यदि किन्हीं दो चालकों में समान धारा एक एक एम्पियर समान धारा प्रवाहित हो, उन दोनों के बीच की दूरी एक मीटर हो और उनके बीच लगने वाले आकर्षण बल का मान दो गुणा दस की घात दो गुणा दस की घात ऋण सात न्यूटन हो, तब जो है हम उस धारा को क्या बोल सकते हैं, एक एम्पियर की धारा। तो इस प्रकार से जो है हम लोगों ने एम्पियर के परिपथीय नियम का उपयोग किया, एक एम्पियर धारा को परिभाषित किया और हम लोगों ने बहुत सारी चीज़ें सीखी। हम मिलेंगे अगले वीडियो में, इसी तरीके की बहुत सारी महत्वपूर्ण चीज़ें सीखते रहेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।